आजका जो टॉपिक है वो हम लोग डिसकस करेंगे मिशन कर्म योगी ये काफ़ी इंपोर्टेंट है और इसको समझना जरूरी कोगी रीसेंट चीजे जो है अपके एक्जाम में ज्यादातर पूछी जाती है तो यहां पर यह किस बारे है मिशन कर्म योगी है क्या पहले टॉण स richness का पर अपिजन के लिए ना मिशन कर्म होगी ठेक है डिस्टेवी और इंड हे मतलब एक तरह से जो सिवल सर्वेंट्स हैं उनकी कैपसिटी को बिल्ड करने के लिए सही डिरेक्शन में काम कर सकें और बहुतर आउटपूट ला सकें इस वजह से मिशन कर्म योगी जो है यह लाया गया है तो एक तरह से ट्रेनिंग के परपस से इसको लांच किया गया है इस मिशन को लांच किया गया है तो आप यह ध्यान अखोगे इससे लेंटर कोशन पूछे जा सकते हैं कि यू आर आलसो गोईंग टो बी अ गॉवर्णमेंट जॉब गॉवर्मेंट इंपलाई तो इस वजह से यह स्कीम आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं इसके साथ ही साथ फेंज आप आप आई बीए सी आयो टीर 3 की इंटर्वी बैच को ज्वाइन कर सकते हो जो आप सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट होगा इसमें आप आपको दिया जाता है प्रैक्टिस के लिए साथ इंपॉर्टेंट इंटर्वी कोश्चन से आप से पूछे जा सकते हैं चाहो पॉस्नलेटी डेवलप्मेंट से लेटेड हो यह अधर रिलेटेड से लेटेड हो साधी साथ 25 प्लस आस कि आपको लाइव इंटरेक्टिव क्ल करना चाहिए कि आपको काफी कुछ सीखने को मिल जाएगा और अलग से कुछ तयार करने की भी योगत नहीं पड़ेगी सारी चीज़ा आपको एक ही जगह पर एक सीक्वेंस मैना में मिल जाए है तो लिम्टेट सी अवेलेबल है इस वज़े से आप इस बैज को जाए है रा कर सकते हो, डिसकांट कोड यूज कर सकते हो, एज़ेट है राइट से लिटल इंपोर्टन फैक्स क्या है उनको समढ़ लेते हैं ता कि आपको आंसर गरने में कोई प्रोब्लम ना, राइट जैसे इट एमस तो स्टैबिश्ट अ न्यू नेशनल आर्टेक्ट्चर पर सिवल इंडिविज्वल पर हो, इंस्टिशनल लेवल पर हो या फिर प्रोस्स लेवल पर हो, इसके लाव इंडिविज्वल से एक तरह से यहां पर आप कह सकते हो, ब्रश अप किया जाएगा, उनकी इसकिल्स को निखार आ जाएगा, ता कि वह और बेटर रिजर्ट्स लाश के औ इस रेंज में 2020 से दोजर 25 की रेंज में ठीक है मनलब 2020 तक चलता रहेगा इस तरह रहेगा इस तरह आप special purpose vehicle non-profit company is set up under the company that on 13 to run this mission ठीक है special purpose vehicle is SPV non-profit company इसको establish किया गया है complete 2013 के दौरा ताकि इसे एक तरह से set up किया जा साथ कि राइट SPV will manage iGOT कर्मयोगी which is the online training digital platform, अब यह iGOT क्या है, iGOT कर्मयोगी जो एक digital platform है, जहां से बिसिकली जो content है और जो जितना भी study कराई जाएगी या training दी जाएगी, वो इसी platform के दूर दी जाएगी, तो SPV इसको manage करेगा, special परपज वाइकल, जो यह company है, यह इसको manage करेगी iGOT को, अब ध्यान रखेंगें यहां से, अब iGOT को थोड़ा सच्छे समझ लेते है, iGOT कर्मयोगी का यहां पर means क्या है, कि एक integrated government online training digital platform, under the ministry of human resource and development, MHRD के अंतरगती आएगा, which will deliver capacity building programs by drawing contents from global best practices rooted in Indian national ethos, एक मतलब यहां पर इसका main purpose क्या है, iGOT कर्मयोगी का मतलब क्या है, यह एक digital platform online training platform एक तरह सकते हो, ठीक है, जो कि किसके अंतरगताएगा, HRD ministry के अंतरगताएगा, human resource development ministry के अंतरगताएगा, और यह क्या करेगा, capacity building programs develop करेगा, एक तरह से deliver करेगा, ताकि best content जो है, और best practices है, उसको लाया जा सके और उनको सिखाया सके, तो इस वज़े से इसको अब ध्यान ना कि आएगा, एक online training platform, इसके लागा, इसके लागा, इनेबल अ comprehensive reform in the capacity building apparatus, at the individual institutional process level, इससे क्या और काफी बड़ा एक तरह से reform आएगा, बदलावाएगा, capacity building को लेटाएगा, मतलब लोग, यहाँ पर जो employees, जो central government employees है, यहाँ जो हमारे सरकारी employees है, उनको यहाँ पर चीजों क सिखाया जाएगा, साही तरीके से, manage करना सिखाया जाएगा, मतलब इनको एक रा ट्रेनिंग दी जाएगा, उनकी skills को enhance किया जाएगा, इस यह इस हो जना गंतरा, इस mission गंतरा, civil servants will have to take online courses, and they will be evaluated based on their courses, their performance in each course, they have taken spreading across their span of services, मतलब यह है कि civil servants चोंगे, उनको online courses opt करने होंगे, उनको test लेने होंगे, online courses लेने होंगे, और उनको evaluate किया जाएगा, उनके post के basis पे, जो भी उनने post लिया है, उसी हिसाफ से उनकी performance जो होगी, हर एक course में उसको देखा जाएगा, analyze के जाएगा, उसी हिसाफ से उनकी span of services भी ब परता चला जाएगा, next level तर, right, तो यहां पर आप इस तरह से पूरा बता सकते हो, इसके बारे में, इसके जाएगा, all digital e-learning courses of the word class content will be uploaded on this platform for civil servants, यानि word के best content जो होंगे, वो इस e-learning courses में digitally यहां पर provide के जाएगे, इस platform में, ताकि civil servants को सारी information या best content मिल सके, right, along with the online courses, services like confirmation after probation period, deployment, work assessment and notification of vacancies, vacancies etc. would also be integrated on the platform, ठीक है, अब इसके लवा और भी चीजेस में है, और भी services है, जैसे probation period, deployment, work assessment, notification of vacancy, यह सारा जो रहेगा, इस नहीनी platform के तरह रहेगा, right, तो यह काफी अच्छा एक तरह से initiative है, उसके थूरू जो है, जो हमारी bureaucracy है, उसमें काफी बदला हो आई, right, तो इस तरह से capacity building को focus करते हो, इसको launch किया गया, तो इसको आप धान लखेंगे, अब बात कर लेते हैं, इसके key features, क्या important features, क्या है, इस mission के, mission कर नहीं हो की, features आप से पूछे जा सकते हैं, objectives पूछे जा सकते हैं, तो इनको आप बता सकते हो, जैसे the transition from rule-based to role based human resource management, यहां पर रूल बेस्ट है, role-based human resource development, यहां पर एक तरह से होगा, HR management होगा, मतलब पहले क्या rule-based है, मतलब एक तरह से जो rules है, उसके साफ से चलना है, लेकिर आप क्या role-based होगा, role-based मतलब किसका क्या role है कहां पर, उसके साफ से काम करें, जैब role-based work करेंगे, तो उससे off-site learning को कॉंप्लिमेंट कर देगा, ठीक है, यहां पर यहां पर इसके इंतर का section होगा, जो यहां पर training दी जाएगी, उससे क्या होगा, यह एक ecosystem डवलप किया गया है, जिससे की training infrastructure पूरा shared हो जाएगा, इस framework of roles, activities and competencies approach, ठीक है, मतलब यहां पर किसका क्या role है, किसको क्या activity कर रहेंगी, तो जो की काफी बैटर रहेगा, अब यह क्या है, कि जो वेक्ति जहां पर work कर रहा हो, उसी place से work कर रहा हो, उसके लिए कुतना, कितना competent है, यह चीज़ नहीं, अनलाइज की जाते ही, लेकिन आप क्या है, इस mission के थूरू क्या है, कि जो भी वेक्ति जहां पर work कर यहां पर learning content creators है, इसके लाब behavior, functional और domain competencies यहां पर हैं, इसको भी यहां पर consider किया जाएगा, इसके लाबा, co-creation of the common ecosystem by all the central ministry departments and their operations, यह गया नहीं कि एक तरह से co-creation of common ecosystem develop किया जाएगा, सभी central ministries दौरा developed, जो departments या पर their organization, जो उनकी organization उनके बारा, तो यह सारे ही जो हैं आपर features इसके आप इसको explain का सकते हो, now moving to the objectives, what are the main objectives of mission कर्मयोगी, ठीक, objective समझ लेते हैं, important है, it will supervise all central training institutions, which are enabled for civil services capacity building, ठीक, है मतला, mission कर्मयोगी, जो है, इसके द्वारा, जितनी भी central training institutions, उन सब पे निग्रानी की जाएगी, उन सब पे जो है, एक तरह से, इनको supervise किया जा सकेगा, तो यह भी आप बता सकते हो, इसके लावा, it will create external faculty and resource center, एक तरह से, external faculty होगी, और साथ ही साथ, जो resource center, जो कुछ भी मतलब सीखा जा सके, जो भी, कोई भी वेक्ति, जो भी, basically, जो civil servants होंगे, जो भी सीखना चाहें, जो सीख सकेंगे, right, it will assist stakeholder departments in the deployment of the capacity building programs, जो stakeholder departments है, इसके implementation में वो भी एक तरह से assist कर पाएंगे, help कर पाएंगे, right, it will put forth recommendation on the standardization of training and capacity building, pedagogy and methodology, ठीक है, यानि कि एक तरह से, यह fourth recommendation होगा, standardization को लेकर के, training, capacity building, related, pedagogy and methodology लेकर के, इसका मतलब क्या है, simple सा, कि यहाँ पे यह जो online training की कराई जाएगी, जो training होगी, इसके द्वारा, चीज़े, सिखा दी जाएगी, है ना, मतलब हर तरह की standardization, जो training का है, capacity building का है, pedagogy से related, methodology से related, यह सारी चीज़े, इसके अंतरगत, जो है, मिल जाएगे, यह सारी चीज़े, एक ही जगह पर आपके, आ जाएगे, it will suggest policy intervention related to HR practices in the government, एक तरह से policy intervention, जो HR practices है, उसको भी एक तरह से जो, उसको हमारी bureaucracy का, उसको खतम करने के लिए, इसको में जो है, लाया गया, इस approach को रखा गया, right, now moving to the six pillars of mission कर्मियोगी, six pillars क्या है, आप से पूछा आ सकता है, what are the six pillars of mission कर्मियोगी, यह six pillars जो आपको ध्यान रखने है, जैसे policy framework है, पहले चीज़े, policy framework, दूसरा institutional framework है, और competency framework, ठीक है, पहले policy framework करेंगे, policy बनाई जाएगी, इस institutional framework होगा, इसमें इस institutional कैसे training दिये जाएगी, competency framework में किसकी क्या competency है, उसके हिसाब सब्सकों पोस्तिंग दी जाएगी, फिर digital learning framework होगा, कैसे digitally चीज़ों को चिखा जाएगी, तो digital learning platform, इसके लाब इसके लाब, electronic human resource management system, EHRM होगा, और स six pillars है, mission कर में होगी, right, तो इनको आप ध्यान रख सकते हो, important है, और इससे लेटर ज्यादा कुछ नहीं पूछा जाता है, पूछा जाएगा, basically basic चीज़े ही आप से पूछी जाएगी, जैसे आप से पूछी जाएगी, what is mission कर में होगी, what are the objectives of mission कर में होगी, what are the key features, इस तरह क जाएगी चीज़े आप से पूछी जाएगे, right, तो बहुत ज़्यादा डीप में आप से कुछ नहीं पूछा है, और ये इतना डीप में अगर आप पढ़ लोगे, definitely आप से कुछ भी पूछ ले रहा, उसको easily answer कर पा होगे, आपको कुछ नया नहीं लगेगा, ऐसा नहीं हो में होगी, इसकी ज़रत नहीं हो पड़ी, क्या ज़रत थी इसकी, right, तो मिशन कर में होगी होगी, required because there is a need to develop domain knowledge besides administrative capability, capacity in the bureaucracy, मतलब एक तरह से यहां पे ज़रृत इसले बड़ी क्यों कि डूमें नौलेज होना चाहिए, administrative capacity तो है अलड़ी लेकिन डूमें नौलेज में होना चा process उसको formalize किया गया, इसके इंतरकत, साथ ही साथ जो है जो public services उसको bureaucrat की competencies के साफसे उनको रखा जाए, right, so as to find the right person for the right job, यानि जो right person को right job के लिए इसको त्यार किया जासे कि right person को right job मिल पाए, right, तो इस वज़े से यह important mission कर में होगी, इसको अब ध्यान लखेंगे, और आप से questions पूछे जाएंगे इस topic से, right, there can be many type of questions which can be asked from this topic, so you have to understand whatever we have learned in this session, you just have to go through this slide once or twice, so that you can remember it, right, जो से तीन बार आप इसको याइड कर लोगे, तो भी आपको यादेगा, सारी चीज़े बहुत ही simple language में है, कुछ भी यापर ऐसा नहीं है, जो अच्छे से ना सुमझ में ह हूँ, इसके साही साथ आप लोग टेलिग्राम चनल को जॉइन कर सकते हो, इसके आपको सारी important PDFs और classes की notification मिल जाएंगे, right, और इसका link आपको description में मिल जाएका, और comment section में पिन कर दूँगा, वहाँ से जाके आप, वहाँ से देख सकते हो, वहाँ से जाके जॉइन कर सकते हो और इसके सकते होравствуйте किसा से टाएंगे, पिर का फिर किसा है सकते हो है, वहाँ से एक कर सकते होँ मिल जाएंगे.